Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna.
अगर फ्रेंड्स आपके पास है Xiaomi का 12 Pro और इस फोन में आप करना चाहते हो call recording को, और call recording होते समय कुछ इस तरह का आपको अनाउंसमेंट सुनाई देता है, जैसे कि स्टार्ट करेंगे तो इस तरह के अनाउंसमेंट आपको सुनाई देता है। अब आप ये चाहते हो कि जो आपका अनाउंसमेंट आ रहा है ये आपका बंद हो जाए, तो आप इसको बंद कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में आपको पता चलेगा। बस वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो में कुछ छोटे छोटे स्टेप बताएं जिन्हें फॉलो करके आप इस अनाउंसमेंट को बंद कर सकते हैं। साथ ही साथ इस फोन की जो call recording रहती है उसको आप ऑटोमेटिक चालू कर सकते हैं, और जो आपकी call recording होती है वो जाती कहाँ है उसके बारे में भी आपको इसी वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को कंप्लीट देखिए और वीडियो को शुरू करते हैं। इस फोन में आपका जो अनाउंसमेंट आता है उसको बंद करने के लिए जाना होगा प्ले स्टोर के अंदर। यहाँ सर्च बार में सर्च कीजिए T T S L E double X. इस ऐप्स को फ्रेंड्स आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, इसको डाउनलोड करके ओपन कीजिए। इसके बाद आपको परफेक्ट इंजन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपने जो ऐप्स डाउनलोड किया था उस पर क्लिक करके ओके कर देना है। अब आ जाना है यहाँ से वापस, जो डायलर रहेगा आपको इस पर टैप एंड होल्ड करके रखना है, जिसके बाद आपको देखने को मिलेगा ऐप इन्फो। सिंपल आपको ऐप इन्फो आइकन पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपको ये इसका जो डाटा रहता है वो क्लियर करना होगा। तो क्लियर डेटा पर क्लिक करेंगे और क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके इसको ओके कर देंगे। तो यहाँ पे आपको अगर इस टाइप का इंटरफेस शो नहीं हो रहा है तो एक ऑप्शन आपके सामने आ रहा होगा जो कि होगा स्टोरेज एंड चेंज, उस पर क्लिक करके आपको क्लियर डेटा कर देना है। अब आपको आ जाना है यहाँ से वापस। अब मैं आपको बताऊंगा आपकी जो call recording रहेगी उसको ऑटोमेटिक कैसे चालू कर सकते हैं। ऑटो call recording चालू करने के लिए अपनी डायलर को ओपन कीजिए, थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग में जाइए, यहाँ पे call recording का एक ऑप्शन आ जाएगा। इस पर क्लिक करके आप दो तरह से call recording को ऑटोमेटिक चालू कर सकते हैं। एक तो अननोन नंबर की ऑटो call recording, अगर ये चालू करना तो इस ऑप्शन को इनेबल कीजिए और ऑलवेज रिकॉर्ड पर क्लिक कीजिए। अब से उन सभी नंबर की call recording हो जाएगी इस फोन में जो कि नंबर सेव नहीं होंगे। अब जो नंबर सेव है उनकी call recording करना है तो उसके लिए सेलेक्टेड नंबर पर जाना होता है। इस ऑप्शन को इनेबल करके ऑल बेस्ड रिकॉर्ड पर क्लिक कीजिए, जिसका बाद चूज एक कॉन्टैक्ट पर जाने का तो एक एक करके नंबर को सेलेक्ट कीजिए जिसकी भी आप call recording को करना चाहते हैं। तो इस तरह से तो आपकी call recording हो जाएगी। अब चलिए आपको बताते हैं जो call recording आपने की है वो जाती कहाँ है। तो पहले तो हम एक नंबर डायल करते हैं और call recording कर लेते हैं और आपको ये भी सुनाएंगे जो अनाउंसमेंट आपको आ रहा था वो अब आ रहा है या नहीं। तो जैसे कि हमने देख सकते हैं नंबर डायल कर लिया है, हैंड फ्री कर लेते हैं, साइड करेंगे
एक महत्वपूर्ण सूचना।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे अनाउंसमेंट बंद हो चुका है, मतलब call recording हमने चालू कर ली। अब इसको कट कर देते हैं। अब हमारे जो डायलर था इसको हमने कट कर दिया, मतलब डायल कॉल को कट कर दिया। इस पर क्लिक करेंगे, इस आइकन पर इस साइड क्लिक कीजिए। जैसे इस साइड क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, यह call recording आपके सामने आ जाएगी। तो इस तरह से प्ले करके आप इसको देख सकते हैं। इस आइकन पर क्लिक करके इसको हैंड फ्री कर सकते हैं। तो इस तरह से आपकी call recording ये सेव हो जाएगी। शेयर करना है तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके शेयर कर सकते हैं और यहाँ से इसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो इस तरह से कर पाएंगे आप इस फोन में call recording को। I hope दोस्तों आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.